Hey guys welcome back दोस्तों, हम डिस्कस कर रहे थे CEMENT और एक लेक्चर हमने देख लिया था, कुछ ट्रिक्स हमने देखी थी। ये सेकंड पार्ट है CEMENT टॉपिक का, तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को। तीन ग्रेड हम देखते हैं जनरली CEMENT के, 33, 43 और 53। अब ये तीनों होते क्या हैं, इनका मतलब क्या है और इनके लिए कौन-कौन से I S code use किए जाते हैं वो हमें समझना है। तो देखो ग्रेड का क्या मतलब है, 33, 43 और 53 जो है वो फाइननेस को दिखाते हैं, यानी कि CEMENT जो है वो कितना ज़्यादा फाइन है, कितना ज़्यादा बारीक है। तो फाइननेस कैसे बढ़ती है, जैसे जैसे आप ग्रेड बढ़ते हो वैसे वैसे ही आपकी फाइननेस बढ़ेगी, मतलब कि तिरपन जो ग्रेड है उसकी फाइननेस ज़्यादा होगी, 43 की कम होगी, 33 की सबसे कम होती है। तो ग्रेड जो है वो बढ़ रही है कुछ इस तरह से, तो आपकी फाइननेस भी टॉप टू बॉटम बढ़ेगी, ठीक है। तिरपन जो है वो सबसे ज़्यादा फाइन होता है, तो ये आपको याद रखना है यहाँ से, ठीक है, पूछ लिया जाता है कभी कभी। बात करते हैं I S code की, तो I S two sixty nine ये होता है 33 के लिए। याद कैसे करेंगे, इसको कन्वर्ट कर दो वर्ड्स में, कैसे होगा, ये बनेगा एम, ये बनेगा एम, तो मैंने बना दिया क्या, मोम, ठीक है, मोम, मोम ऑन जॉब। तो मोम जो है वो 24 घंटे twenty four by seven job पे रहती है, मतलब कि उनकी कभी छुट्टी नहीं होती। नौकरी वालों को तो छुट्टी मिलती है, लेकिन जो घर की लेडीज़ होती है उनको छुट्टी नहीं मिलती। तो मैंने बोल दिया कि मोम ऑलवेज ऑन जॉब। तो ऑन जॉब से क्या बना देखिए, ओ एन, ओ तो हमारा कट जाएगा, वोवेल है, एन से बन जाएगा 2, जे से बन जाएगा 6, ओ कट जाएगा, बी से बन जाएगा 9। कैसे हुआ, तो मैंने कन्वर्जन आपको बताया था पिछले लेक्चर के लास्ट में, वो आप जाके देख लेना। तो वहाँ पे हम नंबर्स को कन्वर्ट कर रहे थे अल्फ़ाबेट में। तो यहाँ पे क्या हुआ, 269 से मैंने बना दिया ऑन जॉब। तो मैंने बोला कि मॉम ऑलवेज ऑन जॉब, यानी कि हमेशा जॉब पे रहती है मॉम, उनको कभी भी छुट्टी नहीं मिलती। तो ये हमारी ट्रिक हो गई, याद रह जाएगा I S code आसानी से। 43 की बात करें तो इसका होता है I S eight one one two. याद कैसे करेंगे, इससे क्या बना सकते हैं देखिए, इससे मैंने बना दिया 4 और 3, इसका बना दिया मैंने आर और ये बन गया एम, तो मैंने बनाया राम, ठीक है, राम, ठीक है, राम भगवान है ना, तो वो वाले राम। और यहाँ पे बना दिया क्या, 8112, तो यहाँ से बना दिया वी डी डी और यहाँ पे आ गया एन, तो इससे मैंने बना दिया वेडिंग। तो वेडिंग वैसे तो W E double D I N G होता है, लेकिन मैंने क्या बोल दिया, मैंने वी से बना दिया क्योंकि मेरी ट्रिक बन रही है इससे। तो मैंने बना दिया कि जो राम थी, जो श्री राम थे, उनकी शादी वादी का तो सबको पता ही है कि कैसे स्वयंवर हुआ था और कैसे उन्होंने धनुष तोड़ा था, तो वो एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक वो था इवेंट पूरा। तो उसको आप याद कीजिए कि भाई जो राम थे उनकी वेडिंग जो थी वो काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। तो मैंने यही ट्रिक बना दी है कि राम की वेडिंग इंटरेस्टिंग थी। तो वेडिंग से बना दिया V E double D I N G और यहाँ से आ जाएगा वी डबल डी और एन और जी हमारा लास्ट में कट जाएगा। तो ये हमने ट्रिक बना दी है, कन्वर्जन आप देख सकते हैं ट्रिक से। 53 को अगर हम कन्वर्ट करें तो इसका I S code होता है 12269। तो 53 से बनेगा क्या, एल और एम, मैंने बना दिया लाइम, तो लाइम से बना दूंगा क्या मैं, लेमन, ठीक है, तो मैंने बना दिया लेमन। तो लेमन से क्या किया देखिए कि जो लेमन है उससे तूने नशे पे वार किया, या फिर कह दूँ मैं कि तूने नशे पे नींबू छिड़क दिया या फिर लाइम लेमन छिड़क दिया, तो देखो उससे क्या होगा कि नशा उतर जाएगा, ठीक है, ऐसा ही होता है, नशा उतारने के लिए नींबू हम खा लेते हैं। तो one two two six nine, तो यहाँ पे होता है देखो टी एन एन और यहाँ पे आ जाएगा क्या एस एच और ये हो जाएगा पी। तो मैंने कैसे बना दिया देखिए, इन दोनों को एक साथ लिया तो मैंने बना दिया तूने, तूने, और इन दोनों को एक साथ लिया तो मैंने बना दिया नशे, और नाइन से बना दिया पी। तो यानी कि तूने नशे पे नींबू छिड़क दिया, लेमन छिड़क दिया, ठीक है, या फिर कह दो चटा दिया, तूने नशे पे लेमन चटा दिया तो नशा उतर गया, वैसे भी ले सकते हो। तो कैसे भी करके आपको याद करना है ताकि एग्जाम में आप एटलीस्ट इस आंसर तक पहुंच पाएँ किसी भी तरीके से। उसके बाद में बात करते हैं स्ट्रेंथ। इन तीनों की जो स्ट्रेंथ होती है वो पूछ ली जाती है कभी-कभी, तो आपको पता होनी चाहिए। देखो जो ग्रेड है उतनी स्ट्रेंथ का अचीव करेगा 28 डेज में, तो यहाँ पे आ जाएगा 33 के लिए 28 डेज में स्ट्रेंथ होगी वो 33 हो जाएगी, 43 के लिए 43 हो जाएगी, 53 के लिए 53 हो जाएगी। अब यहाँ पे आ जाओ 7 डेज वाली, इसको कैसे करेंगे, तो इसको हम कैसे करेंगे देखिए, यहाँ पे जो था, यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे देखिए ये 33 28 डेज में हो रहा था और यहाँ पे अगला जो ग्रेड है 43 उसमें ये 33 हो जाएगा कितने पे, 7 डेज पे ओनली, कम डेज पे हो जाएगा। और 7 डेज की बात करें यहाँ पे तो 33 वाले के 7 डेज की स्ट्रेंथ होगी 22 और 53 की हो जाएगी 37। 3 डेज पे आ जाओ, 3 डेज पे 33 की हो जाएगी 16, ये पूछा जाता है काफ़ी बार, इंपॉर्टेंट है 16 वाला, ठीक है। तो 3 डेज पे हो जाएगी इसकी 16, 43 की हो जाएगी 23, जो कि यहाँ से देखिए फिर से ये क्रॉस कर रहा है लगभग, और 53 की हो जाएगी 27, तो यानी कि ये 37 ये 27। तो कुछ कुछ सिमिलरिटी आपको बनानी पड़ेंगी तब जाके ये ट्रिक याद होंगी आपको, ठीक है। ये तो याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो याद हो जाएगा, इन दोनों को याद करना है। और इसमें आप देखिए क्रॉस कनेक्शन बन रहा है, ठीक है, तो इनको भी आप याद कर लेना, पूछ ले जाते हैं कभी कभी। नेक्स्ट आपका जो रिलेशन आता है CEMENT के इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम में, तो वो रिलेशन के लिए जो फॉर्मूला है वो हमारा ये फॉर्मूला है, T final is equal to ninety plus one point two T initial. और यहाँ पे जो टी है वो टाइम है, वो भी मिनट्स में है, ठीक है। तो यहाँ पे सब मिनट्स में रखेंगे तो आपको मिनट्स में आंसर मिल जाएगा। तो ये रिलेशन आप याद रख लेना, कैलकुलेट करने के काम आ सकता है। अब आते हैं हमारा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि CEMENT के टाइप्स और कहाँ पे कौन सा CEMENT यूज़ करते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काफ़ी एग्जाम्स में, बल्कि हर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको, Bogue's compound पे और टाइप्स पे ये क्वेश्चंस मिलते हैं। सबसे पहला टाइप आपका आता है रैपिड हार्डनिंग CEMENT. तो नाम से ही पता लग रहा है कि भाई रैपिड हार्डनिंग यानी कि जल्दी से ये हार्ड होगा। यहाँ पे सेट होने की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे हो रही है हार्ड होने की बात, स्ट्रेंथ की बात भी नहीं हो रही है यहाँ पे। यहाँ पे सिर्फ बात हो रही है किसकी, हार्ड होने की। तो ये है रैपिड हार्डनिंग CEMENT, मतलब कि ये बहुत जल्दी जो है वो हार्ड हो जाएगा, ठीक है, बहुत जल्दी सूख जाएगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि जहाँ पे आपको इस तरह का रिपेयर वर्क करना है, मान लो जो कोई नेशनल हाईवे है तो हाईवे पे आपको अगर रिपेयर वर्क करना है तो आप क्या करेंगे कि भाई जल्दी से जल्दी ट्रैफिक शुरू करें, तो हम वहाँ पे रैपिड हार्डनिंग CEMENT का यूज़ करेंगे ताकि जल्दी से रिपेयर करके जल्दी से हम ट्रैफिक को चालू करें, क्योंकि हाईवे पे आप ज़्यादा टाइम तक ट्रैफिक को बंद नहीं रख सकते। तो वहाँ पे रैपिड हार्डनिंग CEMENT का यूज़ करेंगे रोड रिपेयर वर्क में या फिर न्यू वर्क में, जहाँ पे आपको जल्दी कंस्ट्रक्शन करके और जल्दी ट्रैफिक शुरू करना है वहाँ पे। प्री स्ट्रेस कंक्रीट में भी ये काम में आता है, ठीक है, प्री स्ट्रेस में भी याद काम आता है। तो इसको आप याद कर लो कि भाई रैपिड से मैंने पकड़ा क्या, रैपिडो, रैपिडो बाइक वाला आता है ना रैपिडो, वो वाला। तो रैपिडो पे आप जब बैठे तो आपका स्ट्रेस दूर हो गया, ऐसे याद कर लो कि रैपिडो पे बैठते ही मेरा जो स्ट्रेस है वो गायब हो गया, या रैपिडो पे बैठते ही मुझे स्ट्रेस होने लगा। वैसे भी कह सकते हैं कि भाई कहीं ठोक ना दे, तो रैपिडो पे बैठते ही मुझे स्ट्रेस होने लगा, तो प्री स्ट्रेस यहाँ से आप कुछ हद तक इस तक पहुँच पाएंगे। नेक्स्ट आता है आपका quick setting cement. Quick setting का मतलब है कि जल्दी से सेट हो जाएगा ये, ठीक है। दोनों में डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस है, इनके सेटिंग टाइम में डिफरेंस है। ये तो पाँच मिनट के अंदर अंदर ही सेट हो जाता है, लेकिन ये पाँच मिनट में सेट नहीं होता। इसका जो फाइनल सेटिंग टाइम है वो कम होता है, लेकिन इसका इनिशियल सेटिंग टाइम कम होता है। तो दोनों में डिफरेंस है, ये मैं आपको बताऊंगा आगे, तो वहाँ से आपको समझ आएगा। क्विक सेटिंग CEMENT जो है उसमें जल्दी से सेट हो रहा है। अब जल्दी से सेट हो रहा है इसका मतलब है कि इसमें जिप्सम कम होना चाहिए, क्योंकि जिप्सम क्या करता है, जिप्सम जो है वो आपका जल्दी सेट होने को रोकता है, रिटार्ड करता है, क्योंकि रिटार्डर है ये। तो अगर जिप्सम की क्वांटिटी को मैं कम कर दूंगा तो ये जल्दी सेट हो जाएगा। तो क्विक सेटिंग में जिप्सम कम होता है। लॉजिक भी लगा सकते हैं थोड़ा सा, आप आसानी से पहुंच जाएंगे। और कहाँ पे काम आता है भाई, जल्दी से सेट होने का मतलब ये है कि ये पानी के अंदर अगर कोई काम करें हम, तो वहाँ पे हम यही चाहेंगे कि जल्दी से सेट हो जाए, ताकि वो तुरंत पानी के साथ में बह के निकल ना जाए। जैसे ही हम मटेरियल डालें तो वो तुरंत सेट हो जाए, ठीक है, सेट होगा उसके बाद में हार्ड हो जाएगा। तो अंडर वाटर कंस्ट्रक्शन में भी क्विक सेटिंग CEMENT काम आता है। और ग्राउटिंग, ग्राउटिंग क्या होती है, जहाँ पे कहीं पे कोई दरार आ जाती है, क्रैक आ जाता है, उसको भरने के लिए वहाँ पे हम जो प्रेशर से इंजेक्ट करते हैं मसाले को, उसको हम ग्राउटिंग बोलते हैं बेसिकली। तो वहाँ पे भी क्विक सेटिंग CEMENT यूज़ होता है ताकि वो जल्दी से जाके अंदर सेट हो जाए, ठीक है, क्योंकि अगर लिक्विड रह जाएगा तो वापस से बह के निकल जाएगा क्रैक में से, इसलिए। नेक्स्ट आपका आता है low heat cement. Low heat cement, तो इसके नाम से ही पता लग रहा है कि भाई लो हीट CEMENT. अब हीट अगर स्लो है या हीट अगर कम है, इसका मतलब ये है कि उसकी जो हाइड्रेशन प्रोसेस है, हाइड्रेशन भी कैसा होगा, स्लो होगा, धीमा होगा। और धीमे के लिए हमें एक चीज़ दिमाग में आती है C two S. C two S धीमी चीज़ के लिए फेमस था कि ये हर चीज़ में पीछे रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या है, इसमें लो हीट CEMENT है। सबसे कम हीट जो हीट ऑफ हाइड्रेशन थी वो किसकी थी, सबसे कम, सबसे कम सी टू एस की थी। कितनी थी, टू सिक्सटी थी। तो यहाँ पे हो जाएगा कि भाई यहाँ पे more C two S, C two S तो आपको रहता है ज़्यादा, और बाकी जो चीज़ें हैं वो सारी रह जाएंगी कम। ये हो जाएगा आपके लो हीट CEMENT का फॉर्मूला। इसका फाइनल और इनिशियल सेटिंग टाइम की बात करें तो चूंकि ये क्या है, लो हीट CEMENT है, तो हीट ऑफ हाइड्रेशन कम है, तो देरी से ये सेट होगा। कितना देरी से होगा, तो ये होगा लगभग साठ मिनट। इनिशियल सेटिंग टाइम इसका साठ मिनट है। बाकी चीज़ों का कितना होता है, बाकी का तीस मिनट होता है, इसका साठ मिनट है। फाइनल सेटिंग टाइम कितना है इसका, तो इसका दस घंटे है, ठीक है, बहुत ज़्यादा है दस घंटा।
नेक्स्ट बात करते हैं अपन सल्फेट रजिस्टिंग CEMENT. तो नाम से ही पता लगा कि भाई सल्फेट को रजिस्ट करेगा ये, और सल्फेट को रजिस्टर्ड करने के लिए कौन था, सी थ्री एस और सी टू एस, ये दो चीज़ें थी हमारे पास में। तो यहाँ पे देखो more C three S and more C two S, क्योंकि ये जो एस है, एस का मतलब ही क्या है, एस का मतलब है स्ट्रेंथ और एस का मतलब है सल्फेट। तो सल्फेट को रजिस्ट करने के लिए हमें एस यूज़ करना है, ये ध्यान रखो आप। तो सी थ्री एस और सी टू एस लगा दो और बाकी दोनों क्या हो जाएंगे, लेस हो जाएंगे। तो इन दोनों को याद कर लो कि भाई ये ज़्यादा होंगे, नाम से पता लग रहा है। और जो केमिकल रेजिस्टेंस है ना, वो भी कौन देता है, सी टू एस देता था, तो वो भी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये जो रेजिस्टेंस करेगा वो केमिकल को भी रजिस्ट करेगा, केमिकल को भी। सी थ्री की मात्रा ऑलरेडी कम हो जाएगी, तो याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये आप चाहो तो याद रख लो, twice of C three A plus C four A F is equal to पच्चीस परसेंट, इससे कम होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वैसे तो पूछता नहीं है, लेकिन फिर भी अगर पूछ ले तो। यूजेस की बात करें तो कहाँ पे यूज़ होगा सल्फेट। सल्फेट का मतलब कि जहाँ पे सॉल्टी वाटर मिलेगा, जहाँ पे मिनरल्स या फिर केमिकल्स बहुत ज़्यादा मिलेंगे उस केस में। तो ये कहाँ मिलते हैं, समुद्र में, ठीक है। जो समुद्र का पानी होता है, सी वाटर होता है, वहाँ पे ऐसी चीज़ देखने को मिलती हैं। तो मरीन कंडीशन में आप यूज़ करेंगे सल्फेट रजिस्टिंग CEMENT, क्योंकि वहाँ पे सल्फेट ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। इसके अलावा फाउंडेशन वर्क, तो फाउंडेशन वर्क भी क्या होता है, सीधे सीधे सोइल के संपर्क में होता है नीचे। तो जहाँ पे सोइल इस तरह की है, मरीन सोइल है या फिर कहूँ मैं सॉल्टी सोइल है, तो उस केस में भी सल्फेट का खतरा रहता है। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, यहाँ पे भी केमिकल्स आपको बहुत देखने को मिलेंगे, सॉल्ट आपको देखने को मिलेंगे, मिनरल्स मिलेंगे, तो इसलिए ये भी सेम कैटेगरी में आ जाता है। तो इसको हम थोड़ा सा लॉजिकली याद कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है हाइड्रोफोबिक CEMENT. हाइड्रोफोबिक CEMENT जो है वो यूज़ किया जाता है फॉर द लॉन्गर स्टोरेज, लंबे समय तक किसी चीज़ को स्टोर करना है तो आप करोगे हाइड्रोफोबिक CEMENT का यूज़। इसमें क्या होता है, इसमें 0.1 से लेकर 4% तक इसमें एसिड मिले होते हैं। कौन से, oleic acid, stearic acid, boric acid. ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछे भी गए हैं ये दोनों, इनके नाम। तो ये आपको याद रखना है कि हाइड्रोफोबिक CEMENT में ये मिक्स होता है। उसके बाद आते हैं किस पे, Portland slag cement. Portland slag cement क्या कहता है, देखिए ये जो है इसमें 25 से 65% तक स्लैग मिक्स होता है इसमें। पोर्टलैंड स्लैग CEMENT, नाम में इसके स्लैग है तो इसमें स्लैग CEMENT होता है, जिसको हम बोल देते हैं ना ब्लास्ट फर्नेस स्लैग, यानी कि जो कोल भट्टी होती है, भट्टी होती है, उनका जो चूरा होता है, बिल्कुल कोल का चूरा, उसको हम बोलते हैं स्लैग। तो उसका यूज़ किया जाता है इसमें। इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, लो हीट ऑफ हाइड्रेशन होता है, यानी कि वही सी टू एस कंटेंट ज़्यादा होगा इसमें। Better resistance to the chloride, तो क्लोराइड यानी कि वही केमिकल्स, केमिकल्स के लिए ये रजिस्ट करता है अच्छा। Better resistant to the marine effect, तो वही सॉल्टी वाटर है, यहाँ पे भी केमिकल्स आ गए, मिनरल्स आ गए। Reduce permeability of the cement concrete, तो ये परमेबिलिटी को रिड्यूस करता है, ये आप याद रखना है। कैसे याद करोगे, पी से पोर्टलैंड, पी से परमेबिलिटी, दोनों सेम है।
पी से पोर्टलैंड, पी से परमेबिलिटी, तो ये दोनों एक प्रॉपर्टी है, यहाँ आप याद कर सकते हो। इंक्रीज केमिकल रेजिस्टेंस कैपेसिटी, तो केमिकल रेजिस्टेंस तो बढ़ाएगा ही, क्यों बढ़ाएगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सी टू एस है, सी टू एस है तभी लो हीट ऑफ हाइड्रेशन है, इसलिए ये सेट भी लेट होगा। तो सारी चीज़ें एक दूसरे से इंटरलिंक कर रही हैं, तो आपको इस तरह से ही इनको याद करना पड़ेगा। अगला हम आ जाते हैं हाई एल्यूमिना CEMENT पे। नाम में ही क्या है इसके, हाई एल्यूमिना। एल्यूमिना का एस कौन सा होता है, बॉक्साइट, तो यहाँ पे आपको बॉक्साइट देखने को मिलेगा with fine grinding and limestone. तो लाइमस्टोन तो होता ही है, बॉक्साइट नई चीज़ है, ठीक है, ये याद कर लोगे। इनिशियल और फाइनल सेटिंग टाइम इसका बिल्कुल अलग होता है, बाकी किसी से मैच नहीं करेगा। इसका कितना होता है इनिशियल, इनिशियल सेटिंग टाइम साढ़े तीन घंटे का, और फाइनल होता है पाँच घंटे का। याद कैसे करेंगे, इनिशियल हाई, तो देखो हाई है यानी कि दारू पी के कोई हाई हो गया, इसी तरह से कोई माल फूंक के हाई हो गया, तो यहाँ से मैंने बना दिया थ्री पॉइंट फाइव है तो ये बन जाएगा एम, ये बन जाएगा एल, मैंने बना दिया माल। तो माल फूंक के जो आदमी पहली बार माल फूकता है ना इनिशियल डेज में, वो क्या हो जाता है, तुरंत उसको चढ़ जाता है, यानी कि वो हाई हो जाता है। तो माल फूंक के हाई हो गया कब, इनिशियल डेज में, यानी कि कोई नया नया आदमी है तो वो माल फूकते ही कैसा हो जाएगा, हाई हो जाएगा। और फाइनल की बात करें तो ये पाँच घंटे के बात है, तो इसके लिए हम याद करेंगे क्या, हाई फाइव। हाई फाइव करते हैं ना, हाथ से इस तरह से ताली देते हैं हम, तो हाई फाइव, हाई ये वाला हो गया, और फाइव, तो यहाँ पे भी एफ आ रहा है और यहाँ पे भी फाइव का मतलब F I V E five, तो हाई फाइव एफ एफ, तो वैसे आप मिला सकते हो, याद रखने के लिए काफ़ी है ये। यूजेस की बात करें तो better resistance against chemical attack, तो अब सब में केमिकल अटैक चलेगा ये। Better resistance against the marine effect, तो सेम चीज़ है, मरीन और केमिकल दोनों एक ही बात को कहते हैं। नेक्स्ट आता है आपका पोजोलाना पोर्टलैंड CEMENT. तो यहाँ पे क्या होता है, जो ओपीसी होता है वो तो हम यूज़ में करते ही हैं, और उसमें हम पोजोलानिक मटेरियल मिला देते हैं, कितना, पंद्रह से पैंतीस परसेंट तक। अब ये होता क्या है, तो ये हमारे होते हैं मटेरियल्स होते हैं कुछ, जैसे कि सिलिका के या फिर एल्यूमिना के कुछ अयस्क कह लो या फिर कुछ मिनरल्स कह लो, वो हम इसमें ऐड कर देते हैं पोजोलानिक मटेरियल। तो वो हम मिलाते हैं पंद्रह से पैंतीस परसेंट तक, और इसमें सिलिका और एल्यूमिना इनके जो मटेरियल्स आते हैं वो ऐड किए जाते हैं। और इसमें देखो पोजोलानिक जो मटेरियल होता है उसको कैसे याद करेंगे, उसमें क्या क्या होता है, उसमें बेसिकली आपका एक तो rice husk, R I C E H U S K, rice husk ये होता है, चावल की भूसी जिसको हम कहते हैं। एक होता है सुर्खी, सुर्खी बेसिकली ईंटों का चूरा होता है, इसको कह सकते हैं सुर्खी। और फ्लाई ऐश होता है, फ्लाई ऐश भी वही है कि राख जो बिल्कुल पतली वाली राख होती है, बारीक वाली, उसको हम कह देते हैं फ्लाई ऐश। तो इन सभी को हम कहते हैं क्या, पोजोलैनिक मटेरियल। पोजोलैनिक मटेरियल में ये सब आते हैं। तो ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कभी कभी कि क्या होता है पोजोलैनिक मटेरियल। तो सुर्खी, फ्लाई ऐश और राइस हस्क, ये आपको एग्जाम्पल याद होने चाहिए।
नेक्स्ट आता है इसकी प्रॉपर्टीज़, किसकी? पोर्टलैंड पोजोलाना CEMENT की। क्या प्रॉपर्टी होगी? लो हीट ऑफ हाइड्रेशन है, तो वही है कि धीमे सेट होगा ये भी। Used in the marine condition, तो वही केमिकल सॉल्ट ये सब आ गया। उसके अलावा used in the hydraulic structure except mass work longer carrying period. Used in the hydraulic structure, यानी कि जहाँ पे पानी की बात हो, पानी वाली जो स्ट्रक्चर है, जैसे कि कोई पानी की टंकी बनानी है, उसमें कौन सा यूज होगा? तो पोर्टलैंड पोजोलाना CEMENT. इस तरह के क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं कि कोई अगर पानी की टंकी बना रहा है, पीएचडी का कोई डिपार्टमेंट का एम्प्लॉय बैठा है और वो आपसे पूछ लेता है, तो वो फिर पूछेगा कि भाई पानी की टंकी के लिए कौन सा यूज़ करेंगे, या फिर कोई आपको कुंड बनाना है, हौद बनाना है, इस तरह की चीज़ें, तो वहाँ पे पोर्टलैंड पोजोलाना CEMENT यूज़ होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर में यूज़ होता है, इसलिए एक्सेप्ट मास वर्क, यानी कि मास कंक्रीटिंग में इसका यूज़ नहीं किया जाता है। मास कंक्रीटिंग में लो हीट CEMENT का यूज़ किया जाता है, क्योंकि मास कंक्रीटिंग होगी तो वहाँ पे कंक्रीट का अमाउंट ज़्यादा होगा और वहाँ पे क्रैक आने की संभावना रहती है, इसलिए वहाँ पे लो हीट CEMENT का यूज़ किया जाता है। किसमें? मास कंक्रीटिंग में। ये जब एमसीक्यू करेंगे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी चीज़ें। लॉन्गर कैरिंग पीरियड है, चीपर है, रिड्यूस परमेबिलिटी है, तो ये तो आपको याद करनी है कि उसमें परमेबिलिटी जो थी वो एक चीज़ में हमारे और रिड्यूस हो रही थी, किसमें? पोर्टलैंड स्लैग CEMENT में। तो यहाँ पे पी, पी से पोर्टलैंड, पी से परमेबिलिटी, और इधर आप आ जाओ तो पोजोलाना, पी से पोजोलाना और पी से परमेबिलिटी। तो परमेबिलिटी की जहाँ भी बात होगी वहाँ पे पी वाले CEMENT देखना है आपको कि एक तो पोर्टलैंड पोजोलाना CEMENT और एक आपको ये देखना है जो पीछे मैंने बताया था अभी, कौन सा था? पोर्टलैंड स्लैग CEMENT. तो दोनों पोर्टलैंड आ जाएंगे, ठीक है। और इसके बाद में हमारे टाइप तो कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे क्या, कंसिस्टेंसी और जो भी आपके अदर टेस्ट होते हैं अदर, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you so much watching this video. Have a nice day.